अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले आड करें अपने वार बाउनलोडर शो करें कहीं जा रही हैं आप यह सारी चकुरी दाई जी ने पहना ही है वो चाहती है कि आज मेरी और रसाल की मुदिखाई हो कुछ कमी है शिव आप क्या कर रहा है कर रहा है कर रहा है कर रहा है इसकी कोई जरूरत नहीं है जरूरत है क्योंकि आज ठाकर शवराज हसेम की ताकुरायन की मोदिखाई है रसाल ने क्या किस्मत पाई है जो ब्या करके आई भी तो अपकी बहु बनकर अरे चकोरी बहन अपनी बहु को तो बुला हम कबसे बेताब है रसाल को देखने के लिए आप लोगों से कई ज्यादा बेताब मैं हूँ इस रस्तम और जश्न को शुरू करने के लिए मैं अपने दोनों बहुँ को बुला के लाती हूँ पूरे गाउवालों के सामने अपने बीवी के पल्लू पकड़के आएगा तो लोग कहेंगे जोरू का गुलाव है जा जाके मर्दों के बीच खड़ाओ जाओ सीवा कल तुने मुंग पे बंदुग दाने समर पे चिर्मीरा रहा है के फाइदा जिसको बोलना चाहिए उनको तो बोलता नहीं है जब देखो तब नाव पे गुशा रखके गुमता रहता है अपने गुशे पे काबू रखे समर सारा गाउं इखटा हो गया तेरी बीवी कहा रहे गई जा जा के ले आ जी ताई जी मैं अभी लेकर आता हूँ चलिए तब तक हम शिवा की पत्नी की मूदिखाई की रसम शुरू करते है आप लोग भी आईए और मूदिखाई की रसम कीजिए अब वैसे एक बात बताओ चकोरी बेन ये समर को रसाल मिली कहा अब के बताओ बेहन समर का दोस्त धौलपूर में रहता है और उनी के घर में ये दोनों भाईबेन पंदरा साल से नौकर थे अब मेरी तीखी मिर्श तो बच्पन से ही तेज है नजर जमाल ही उसने मेरे हीरे पे मेरा मतलब है अब जो होना था किसमत में वो तो होई गया ना चकोरी मासा आपने आज मूदिखाई के रसम रखी है लगता है कि आप हमारी हवेली की रीत बूल गई कोई ना याद दिला देता हूं कि मूदिखाई के दिन सासु अपनी बहु के हाथों में हमारे खांदानी कंगन पे नती है एक कंगन तो आप रसाड को देई चुके हो एब ये तुझा कनक जी के पास होना चाहिए वो जो अब भी तक आपके हाथों में है यो जो कंगन है ना कि हमारे खांदान की औरतों की शोभा है और एब जो आपने तुझा ब्यारा चाहिए लिया है टॉप टॉप हमारे खांदान की होई ना जाएए शुब काम में देरी कैसी सारी काउ उपालों के सामने तुने मेरा नाता तोड़ा इस खांदान से तु देख क्या हाल करती है तेरी भेहत का ये चकोरी के बात है लाड़ो अकेला के लिए क्यों आई है तो मार गया था थार को लेने के लिए कटे रहे गया अब के निया खेल खेल दिया तुने मारी चकरी वही जो बच्पन में इस तीखी मिर्चने मारे साथ खेला था कुछ भूली नहीं हो मैं चंपा की फूलों की पत्तियां सचती नहीं विचारी रसाल पर कर दो मुझ दिखाए के दिन ऐसी डरावनी शकल ये तो बहुत बड़ा अब शगुन हो गया चकुरी बहन के करू बहन नौकरानी थी ना पंद्रा साल से उटी चंपडी हो गई है सस्ती चीज़े इस्तमाल करकर के गी और हल्दी का लेप भी लगाया वो भी रासना आया कि लाग्जो सच सच पता के हुआ है चकुरी मासा ने बतला लिया है मैंने उनकी मूँ दिखाई के दिल उनके साथ भी ऐसा ही किया था ना नहीं भाइसा चकुरी मासा में मेरा तमाशा को बनाई दिया है अगर आप कुछ कहेंगे तो पूरे गाओं के सामने हम तोनों का तमाशा बन जाएगा आप कुछ नहीं पहेंगे अलोल जी है शाम तक सब ठीक हो जाएगा मेरी पहन के सब मान का पत्लह पूरे प्याज समेत वता उकच को री तुरी मासा अगर जाएगा क्या खानदानी हो लेकिन हो तो नौकर की पत्नी ने इसी बेज़ती की आदत डाल दो और देखा तेरा शेवा गवार और अकड़ देख कोई मेल भी है तेरा उसके साथ बच्पन से जानती हू इसे मैं इसी पागलपन में बेहा किया तुझ बेहा कि जताया तो ना मानी तो जबरदस्ती उठा कि यहां ले आया अब धीरे-धीरे तुझ पे हावी होगा अब तु ना धीरे-धीर अपना वजूद भी भूल जाएगी औरत हो ना इसलिए एक औरत की आजाती कितनी कीमती होती है समझती हूँ तु भी तो इससे आजाद होना चाहती है ना मैं तेरी मदद कर सकती हूँ आज रात को आंकर में आके मिल मुझसे ठीक है? मतēr रात के रहादी, जोना तु भी तु भी ना लिए यह. झाल झाल